नमबर फ़ेश्ट है हमारा पेज नमबर 102 के इंटेस्ट कुछन है क्लास 9 के मोशन चैप्टर के तो यहाँ पे पूछा क्या गया है डिस्टिंग्यूस बिट्वीन स्पीड एंड वेलोसिटी तो हमें इन दोनों को डिफ्रेंशियेट करना है इस्पीड और वेलोसिटी को तो इस्पीड में यहाँ पे क्या पूछा गया है इस्पीड इस्पीड क्या होता है वो जितनी डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है उसे साब से हम क्या करते थे वहाँ पे टाइम को डिवाइट कर देते थे और जो हमारी unit आती थी वो क्या आती थी हमारी km पर hour आती थी same हमारा velocity भी होता है बट यहाँ पर एक particular direction में show करता है speed हमारा कोई direction show नहीं करता है वो किसी भी direction में हो सकता है मतलब वो circular हो सकता है वो zigzag form में होता है but velocity हमारी एक straight line में होता है और एक किसी direction को show करेगा इसके towards east हो गया towards west हो गया या towards north या south ठीक है यह तो यह हमारा difference हो गया और दोनों का formula भी हमारा same होता है v equal to speed का formula हो कि तो v equal to d upon t ठीक है v हमारा speed और velocity दोनों को हम v से denote करते हैं और d हमारा क्या distance है और नीचे हमारा time है but speed में यहाँ पर distance होगा by an object बट यहाँ पर क्या होगा distance by an object at particular direction ठीक है अब यहाँ पर second point क्या बोला है direction of the motion of the object is not specified मतलब जो object की direction है वो कोई fix नहीं है मतलब वो किसी भी form में हो सकती है मालो circular motion में हो सकती है और दूसरे motion में बट जो velocity में होती है direction का ह触ो दीका सपीड होता है किस पैसिफाइब होती है मतलब हो T Tow सीच जाएगा या नॉर्थ जाएगा फैसी मैंने उपर बताया था थर्ड पॉइंट है स्पीड के हमारी स्पीड हमारी है Scodore quantity और और यह सिर्फ क्या होता इस में सिर्फ magnitude होता है इस के international क्ытself magnitude होता है बट व एक्टर क्वैंटीटीटीटी में क्या होता है magnitude प्लस डिर्यक्ष्ण तो व्यक्टर क्या होता है मैंनिटुड भी Camp KV । सकती है और यह सिर्फ सर्फ डिश्टैंस कवर कररी है लास्ट पुइंट है हमारा speed is always positive speed जो होती है हमारी इसकी जो unit आती है हमेशा क्या होती है positive आती है but velocity की आ हो सकती है हमारी negative आ सकती है कैसे आ सकती है मालो यह A point है यह हमारा B point है अगर A point B point पे जाता है office तो यह हमारी क्या हो गई positive हो गई बट अगर बी से घर की तरफ दुबारा आ रहा है तो यह हमारी velocity यहां पर क्या हो जाएगी negative हो जाएगी, बट हमारी जो speed है यहां पर positive रहेगी क्योंकि वह distance वहां पर cover कर रहा है बट यहां पर जो magnitude of direction and velocity में वह अलाग होती है जिसके वजह से वह negative होती है ठीक है इसकी Link में आपको यहाँ पर वीडियो किया है डिस्क्रीशन में डाल दूगा Speed और velocity के वहाँ पर देखो कि तो आप clear हो जाएगा कि magnitude क्या होता है वहाँ पर direction क्या होता है और scalar vector quantity क्या होती है अब हम बड़ते हैं अपने next वीडियो की तरह